नमस्कार, स्वागत आपका। मैं हूं Santosh Kumar Parth. इस वक्त हिलसा शहर के द्वारका नगर में है, जहां हिंदी विकास मंच के अध्यक्ष डॉक्टर राजीव नयन सिंह सर हैं। इनसे हम जानेंगे कि महात्मा गांधी जो हमारे राष्ट्रपिता हैं, चंपारण में उनका प्रतिमा को खंडन किया गया है, तोड़फोड़ किया गया है, इस पर क्या कहेंगे?
Santosh भाई, सबसे पहले तो आपने राष्ट्रपिता को याद किया अपने चैनल के माध्यम से, और इसके लिए हम Santosh Kumar Parth भाई को बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। लेकिन एक खबर बहुत ही दुखद है। चंपारण के सत्याग्रह पार्क में जो चरखा समिति है, वहीं पर महात्मा गांधी की प्रतिमा लगी हुई थी, जिसे असामाजिक तत्वों ने उसे गिरा दिया। और ये चंपारण की धरती आप जानते ही हैं कि सत्याग्रह वहाँ, वहीं से महात्मा गांधी ने अपने आंदोलन की शुरुआत की थी। उन्नीस सौ
इस घटना को किस रूप में देखते हैं?
एक घटना बहुत ही निंदनीय है, क्योंकि राष्ट्रपिता का अपमान पूरे देश में एक तरह से हमारे संस्कृति को, क्योंकि बापू ने कहा था कि हिंदू मुस्लिम भारत माता की दो आंखें हैं। वो भारत में मिली जुली संस्कृति जो हमारी गंगा जमुना तहजीब है उसके पोषक थे, और जीवन भर उन्होंने जो कुछ किया वो सादगी के मिसाल थे, खादी वस्त्र पहनते थे और कम में, कितना कम में हो सकता है वो अपना गुजारा करते थे।
किसके द्वारा गिराया गया है, इस पर थोड़ा प्रकाश डालेंगे।
अभी तो ये ट्रेस नहीं हो पाया है, और सरकार से बहुत सारे संगठन जैसे प्रेम यूथ फाउंडेशन है एक, जिसका मेन कार्यालय अभी पटना फतुआ में भी है, उसने इसकी निंदा की है। और जो भी जैसे हिलसा में संपूर्ण क्रांति मोर्चा है दिलीप बाबू अधिवक्ता का, हम उनसे भी आग्रह करते हैं कि इस तरह की घटनाओं की निंदा करें। लेकिन कहीं ना कहीं ये वो, वो शक्तियां हैं जिसने बापू, बापू को, बा, बापू पर गोलियां चलाई थी और वो मंदिर से पूजा करके लौट रहे थे।
हिंदी विकास मंच जो है वो किस रूप में देखता है इसी तरह की घटना को?
हिंदी विकास मंच में भी हमारे बहुत सारे कवि, आप, आप मैथिली शरण गुप्त को लीजिए, बहुत गांधीवादी थे। जैसे
किस रूप में इस घटना को देख रहे हैं?
ये एक घटना को हम बहुत ही इस, इसका मुखर विरोध करते हैं और आगे भी हम अपने विभिन्न प्रिंट मीडिया के माध्यम से भी इसको, इसकी भर्त्सना करते हैं। और गांधी जी हमारे अस्मिता के प्रतीक हैं, आप राष्ट्रपिता हैं। आप देखते हैं कि भारत के जितने भी प्रचलित नोट है उस पर गांधी जी की तस्वीर लगी है। गांधी जी चाहते तो उस समय भी बड़े बड़े पद ले, लेते, लेकिन पद का उन, उनको कोई मोह न था। उनके बारे में विंस्टन चर्चिल ने कहा था, जो कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे, कि आने वाली पीढ़ियां शायद ही विश्वास करेगी कि एक लंगोट और लाठी लेकर ऐसा भी धरती पर इंसान पैदा लिया था। गांधी जी को कौन नहीं, आज आप अफ्रीका जाइए, अफ्रीका वाले आज भी अफसोस करते हैं कि उतने बड़े आदमी को हमने शुरुआत में नहीं जाना और उनको ट्रेन से उतार दिया था, फेंक दिया था। तो गांधी जी की ऑल ऑलरेडी पूरे विश्व में गांधीवाद पर कितना जाने कितने पीएचडी किए, कितने प्रोफेसर बहाल हुए, आज गांधीवादी थॉट है। गांधीवाद जितना इसको आप क्रश कीजिएगा वो उतना ही ये चिंतन जो इनका सत्य और अहिंसा का था वो आगे बढ़ता ही जाएगा।
तो इस तरह का घटना काफ़ी निंदनीय घटना, सरकार को इस पर क्या पहल करनी चाहिए?
सरकार को चाहिए, आप, आप केंद्र में भाजपा की हुकूमत है, लेकिन आप गुजरात की धरती से हमारे माननीय प्रधानमंत्री आए हैं और गुजरात में सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा है, वहीं साबरमती आश्रम है जहां से गांधी जी निकले। और मैं प्रधानमंत्री और केंद्र सरकार से भी और बिहार सरकार से भी पहले तो आग्रह करूंगा कि बिहार में एक घटना घटी है, आप इसका जांच कीजिए कि कौन सी ऐसी ताकतें हैं जो निरंतर गांधीवादी मूल्यों पर प्रहार कर रही है। प्रतिमा क्या है? प्रतिमा गिराना एक संकेत है कि हम आपके आइडियोलॉजी का विरोध कर रहे हैं। तो गांधीवादी चिंतन को आपने एक तरह से उस पर प्रहार किया है। बहुत ही बिहार सरकार से मांग करते हैं कि ऐसे शरारती तत्वों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए।